इस चैनल पर हम आपके लिए रहसे में और स्वास्ता समन्दे सभी बाते देकर आते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को जबूर दबाए इससे हमारी आने वाली सभी वीडियो की नॉटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले जैसा कि आप लोग चानते कि कौन हमारे शरीर का एक बहुत ही महतोपुर्ण अंग है कान की वज़त से ही हम किसी चीज़ को सुन सकते हैं सही समय पर कान की सपई ना हो तो वेक्टी को कान में दर, बहरापन या फिर खुजिली जैसी समस्या भी उत्पन हो सकती है इसलिए कान का ख्यार रखना हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ्रूरी होता है और आज हम आपको कान का मेल साप करने के बारे में बताएंगे तो आए चानते हैं कान की सफ़ई करने के लिए नमबर एक, गरम पानी पानी को हलका या गुनगुना करे और रूई की मदद से कुछ बुंदे गुनगुने पानी की अपने कान में अंदर डाले कुछ देर तक पानी को कान में अंदर ही रहने दे और कुछ समय बाद कान को लटकर पानी को बाहर निकाल दे ऐसा करने से कान की अच्छी तरह से सफ़य हो जाती है नमबर दो तेल जेतुन या सरसो का तेल के अंदर थोड़ा सा लसुन डाल कर उसका उकाड ले और जब यह तेल थोड़ा गुंगुना हो जाए तब इस तेल में रुई डुबा कर एक दो बुंदे अपने कान में डाले ऐसा करने से कान का मेल आसानी से बाहर आ जाएगा नमबर तीन प्याच का रस रात को भाप में पका कर या भून कर इसका रस निकाल ले प्याच के रस को रुई की मदद से अपने कान में डाले इससे कान का मेल आसानी से बाहर आ जाएगा नमग का पानी गरम पानी में नमग मिलाकर उसका घोल तयार करे इस घोल के पानी की कुछ बुंदे भी मदद से अपने कान में डाले थोड़ी देर में इस गहने को अपने कान से बाहर निकले ऐसा करने से आपके कान का मेल जल्दी बाहर निकल जाता है